Hello everyone, welcome to my channel. इस वीडियो में मैं आपको हर्षवर्धन और उस समय के समाज के बारे में बताऊंगी। इसी से रिलेटेड मैंने कुछ क्वेश्चंस इस वीडियो में डाले हैं। ये जो टॉपिक है ये लिया गया है क्लास एट की new NCERT chapter number one से। तो इससे पहले हर्षवर्धन और उसके बारे में जानने से पहले हमें जान लेते हैं कि ये किस वंश से थे। तो हर्षवर्धन जी हैं वो पुष्यभूति वंश से थे। और इस वंश की स्थापना किसने की है? तो इस वंश की संस्थापक माना गया है पुष्यभूति ही, ठीक है। तो उन्होंने इसकी स्थापना किस कारण की है? जिसकी भारत में बहुत ही कठिन परिस्थितियां चल रही थी, छोटे छोटे राज्य आपस में झगड़ रहे थे, तो हुणों का आक्रमण हो रहा था, तो इससे स्थिति बहुत ही ज़्यादा खराब हो गई थी। ऐसे में पुष्यभूति ने कहा थानेश्वर में इस वंश की स्थापना की है, पुष्यभूति वंश की। और इसके शासकों को हम निम्न प्रकार से पढ़ सकते हैं, जैसे कि इसके शासक पहले लेते हम प्रभाकर वर्धन से ही। तो इस वंश का प्रथम स्वतंत्र शासक कौन था और उसने कौन सी उपाधि धारण की है? तो इसका प्रथम स्वतंत्र शासक कौन माना गया है? ये माना गया है प्रभाकर वर्धन, और उसने महाराजा राज और परम भट्टारक की उपाधियां धारण की हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, प्रभाकर वर्धन जी ने कब से कब तक शासन किया है? तो उन्होंने 580 ईस्वी से लेकर 605 ईस्वी तक शासन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, बाणभट्ट ने प्रभाकर वर्धन की प्रशंसा में क्या कहा है? जैसे उपाधियां तो इन्होंने धारण की है महाराजा धीराज और परम भट्टारक की। इसी तरह से कवि बाणभट्ट ने भी उनको उन्हों के लिए शेर माना है और सिंधु देश के लिए ज्वार के समान बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, नरवर्धन, राज्यवर्धन और आदित्यवर्धन के बारे में जानकारी हमें कहाँ से मिलती है? तो हर्षवर्धन का जो कवि है बाणभट्ट, उसकी रचना है बांसखेड़ा और मधुबन के ताम्रपत्र, ठीक है, तांबे के पत्रों पे लिखे गए जो अभिलेख हैं उनसे हमें इनके बारे में जानकारी मिलती है, जिन जो कि लगभग 505 से 580 ईस्वी के बीच में इनका शासन या इन्होंने जो है राज किया है वर्णन मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, प्रभाकरण वर्धन की मृत्यु के बाद राजकाज किसने संभाला? तो 605 ईस्वी में इनकी मृत्यु हो जाती है, तो राज्यवर्धन जो है थानेश्वर के राज को संभालते हैं। ये इनके ज्येष्ठ पुत्र थे और दूसरे पुत्र हैं इनके हर्षवर्धन, जिनके बारे में आगे जानेंगे, और तीसरी इनकी बेटी हुई थी राज्यश्री। तीनों का वर्णन इसमें हमने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, राज्यवर्धन को किस संकट का सामना करना पड़ा? तो मालवा जो शासक है देवगुप्त, गौड़ प्रदेश के राजा शशांक, ठीक है, गौड़ उस टाइम पे बंगाल, तो ये बंगाल का शासक था शशांक, और वल्लभाई राजा ध्रुवसेन ने संयुक्त रूप से इकट्ठे होकर इन्होंने इसके राज्यवर्धन के बहनोई कनौज शासक ग्रहवर्मन की हत्या कर दी और इनकी बहन राज्यश्री को बंदी बना लिया। तो ये बहुत ही बड़ा संकट इन्होंने झेलना पड़ा था। राज्यवर्धन की हत्या किसने की? तो ये गौड़ शासक शशांक ने धोखे से ही की थी छह सौ छह ईस्वी में। तो यहाँ से जो है राज्यवर्धन की मृत्यु के बाद जो शासन संभालने की जिम्मेवारी वो हर्षवर्धन पे आ जाती है। तो इससे आगे हम हर्षवर्धन के बारे में जानेंगे, जैसे कि राज्य राजा हर्षवर्धन का जन्म कब और कहाँ हुआ और माता पिता कौन थे। तो इनका जन्म हुआ है चार जून 590 ईस्वी में थानेश्वर राज्य में हुआ है। माता का नाम यशोमती है और पिता का नाम है प्रभाकर वर्धन। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, हर्षवर्धन के राज्य की राजधानी, प्रथम राजधानी कौन थी, कौन सी थी? ये थी थानेश्वर, जो सरस्वती नदी के किनारे स्थित थी। कहाँ स्थित थी? सरस्वती नदी के किनारे स्थित थी। हर्षवर्धन का राज्याभिषेक कब किया गया? तो 16 वर्ष की आयु में प्रधानमंत्री भंडी के परामर्श से इनका 606 ईस्वी में क्या किया गया है? राज्याभिषेक किया गया है। कनौज के राज्य को थानेश्वर में हर्षवर्धन ने कैसे मिलाया? तो ये राज्याभिषेक के बाद जैसे कि 16 वर्ष की आयु में इनका राज्याभिषेक होता है तो फिर कनौज को भी अपने राज्य थानेश्वर में मिला लेते हैं। तो ऐसा इन्होंने किस कारण से किया है? जैसे कि पहले वर्णन किया जा सकता है कि इनके जो बहनोई हैं उनकी हत्या कर दी जाती है और बहन जो राज्यश्री है तो उनके कहने पर ही उन्होंने कन्नौज को थानेश्वर में मिलाया था। नेक्स्ट लेते हैं क्वेश्चन, हर्ष का सबसे बड़ा शत्रु कौन था? तो ये था गौड़ या बंगाल शासक शशांक, जो किस मत को मानता था? शैव मत को। जबकि ये जो है हर्षवर्धन बौद्ध मत को मानने वाला था, तो ये बौद्ध मत का विरोधी था। यहाँ आपके तीन चार क्वेश्चन कवर हो रहे हैं, जैसे कि हर्ष वर्धन जो है वो किस मत को मानने वाले थे? तो बौद्ध मत को मानने वाले थे, जबकि बंगाल शासक शशांक वो शैव मत को मानने वाले थे। तो प्रसिद्ध वृक्ष बौद्ध वृक्ष को किसने कटवाया? तो ये जब बौद्ध के खिलाफ है, बुद्ध धर्म के खिलाफ है, तो ये गौड़ या बंगाल शासक शशांक ने ही इसको कटवा दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, हवेनसांग के अनुसार 606 ईस्वी से 612 ईस्वी तक हर्ष ने कौन से राज्य को अपने राज्य में मिलाकर कीर्ति हासिल की है? तो इन्होंने पंजाब, कन्नौज, बिहार बंगाल और उड़ीसा को अपने राज्य में मिलाकर यश कमाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, हर्षवर्धन ने वल्लभी गुजरात पर कब विजय प्राप्त की है और उस समय वहां का शासक कौन था? तो 630 ईस्वी में हर्षवर्धन ने वल्लभी पर हमला किया और ध्रुवसेन द्वितीय पर जीत हासिल की। तो उस समय किसका शासन था वहां पे? ध्रुवसेन द्वितीय का। कामरूप असम के किस शासक को हर्षवर्धन ने पराजित किया है? तो ये किया है भास्कर वर्मन ने। नेपाल के किस शासक ने हर्षवर्धन की अधीनता स्वीकार की है? तो इन्होंने राजा अंशुवर्मन ने अपने राज्य में हर संबंध को प्रचलित करके हर्षवर्धन की अधीनता स्वीकार की है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। तो ये नेपाल के राजा थे। उड़ीसा पर हर्षवर्धन ने जीत हासिल करने में सफलता कैसे पाई? तो कैसे सफल हुए उड़ीसा पर? तो छह सौ तैतालीस ईस्वी में हर्षवर्धन ने जीत हासिल की। इसका रीजन ये था इसका कि जो वहाँ पे पुलकेशिन द्वितीय था वो शासन कर रहे थे और उनकी मौत हो जाती है, तो इस कारण से वहाँ वो विजय प्राप्त करने में सफल हुए थे। विहार का क्या अर्थ है? बौद्ध भिक्षुओं के रहने की जगह को विहार कहा जाता था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। हर्ष के हर्षवर्धन और पुलकेशिन द्वितीय के बीच में युद्ध कब हुआ और इसमें किसकी हार होती है? तो इन दोनों के बीच में युद्ध होता है छह सौ तैतालीस ईस्वी में नर्मदा नदी के किनारे पे। कहाँ होता है? नर्मदा नदी के किनारे। और इसमें हर्षवर्धन की ही हार हुई है। तभी तो ये वर्णन आया है इस क्वेश्चन में कि जब छह सौ तैतालीस में हर्षवर्धन ने जीत हासिल की है कहाँ? उड़ीसा पर, उसका रीजन रहा है पुलकेशिन द्वितीय की मौत हो चुकी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, कौन सा चीनी यात्री हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत में आया? तो ये हवेनसांग जो है राजा हर्षवर्धन के राज्य में आठ वर्षों तक रहा। यही इन्होंने यहाँ जो नालंदा विश्वविद्यालय है वहाँ अपनी शिक्षा ग्रहण की थी। इस और ये क्या कहे जाते थे? यात्रियों के राजकुमार के नाम से भी जाने जाते थे। तो यहाँ आपके दो क्वेश्चन कवर हो रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, राजा हर्षवर्धन ने कौन कौन सी उपाधियां धारण की? तो महाराजा धीराज, परमेश्वर, परम भट्टारक, सकलो तरपथनाथ और शिलादित्य। इसका मीनिंग क्या है? सारे उत्तर प्रदेश का स्वामी, यानी कि जो उत्तरी भाग है उसका स्वामी इनको माना गया है। ठीक है, जो सारा उत्तर है उसके ये स्वामी माने गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, हर्षवर्धन के मंत्रिमंडल में कौन शामिल था?
तो इसमें थे प्रधानमंत्री, महासंधि विग्रहिक या अधिकृत युद्ध व शांति का मंत्री जिसे कहा गया है, महाबलाधिकृत सेनाध्यक्ष थे, महाप्रतिहार, अष्टपटालिक लेखाधिकारी, तो ये सब उनके मंत्रिमंडल में शामिल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, हर्षवर्धन ने साम्राज्य को सुचारू रूप से चलाने के लिए क्या व्यवस्था की है? तो इन्होंने अपने साम्राज्य को सुचारू रूप से चलाने के लिए सामंतों और महासामंतों में बांट दिया अपने पूरे राज्य को। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखते हैं, भुक्ति का क्या अर्थ है? तो राज्य के प्रत्यक्ष नियंत्रण के जो क्षेत्र हैं, जहाँ पे राज्य अपना प्रत्यक्ष नियंत्रण कर पा रहा था, तो उन क्षेत्र को ही भुक्ति कहते थे। और उसके मुखिया को, यानी कि जो भी इसका प्रधान होता था, उसको उपारिक या कुमार मात्य कहा जाता था। तो इस वीडियो में हर्षवर्धन से रिलेटेड इतने क्वेश्चंस, रिमेनिंग क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thanks for watching the video.